हाँ जी, गुड आफ्टरनून विनय, स्वागत है क्लास में। तो यहाँ पे प्यारे दोस्तों आपके लिए जो आज की क्लास है ये इसका सेकंड पार्ट है, राइट। सेकंड पार्ट का मतलब जो कुछ सवाल यहाँ पे आपके लिए रह गए थे जिनको हमें समझना था, राइट, तो अब उन्हीं को यहाँ पे हम लोग आपका कंटिन्यू करेंगे और यहाँ पे आगे के जो आपके टॉपिक्स हैं आपके ब्लड से जुड़े हुए उनको यहाँ पे हम लोग समझने का प्रयास करेंगे, ठीक है। तो फटाफट एक बार जरा ज्वाइन हो जाइएगा, राइट, फिर शुरू करते हैं हम लोग आज की कक्षा को, ठीक है। हाँ जी, तो अगर मैं बात करूं दोस्तों यहाँ पे आपसे क्लास की शुरुआत में, तो केवल आपके लिए दो चीजें रहेंगी यहाँ पे याद करने के लिए। नंबर वन, एक तो दोस्तों आपके लिए यहाँ पे पहली चीज ये होगी कि यहाँ पर अगर आपको किसी भी प्रकार की समस्या है फाइल की या फिर दोस्तों आपको समस्या है वीडियो की, तो अभी बता दीजिए। जैसे अगर हिस्ट्री की यहाँ पे आपकी समस्या सॉल्व हुई या नहीं, ठीक है। और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे आपके लिए जो दूसरी चीज हो जाएगी वो होगी यहाँ पे आपके लिए रेटिंग से जुड़ी हुई। रेटिंग हमेशा याद रखिएगा, ये जो रेटिंग है आपके लिए ये फोर स्टार रहनी चाहिए। फाइव स्टार केवल उस स्थिति में दीजिएगा जब आपको यहाँ पे क्लास बहुत ज्यादा अच्छी लगे, ठीक है। हाँ ओके, धन्यवाद, थैंक यू सर। तो यहाँ पे अगर दोस्तों बात करें आपसे तो ये है आपके लिए यहाँ पर आज की दो चीजें हमेशा याद रखिएगा। फाइल के बारे में अगर आपको कोई परेशानी हो तो क्लास की स्टार्टिंग में बताइएगा, और इसके अलावा यहाँ पे रेटिंग जो है आपको ये हमेशा फोर स्टार के अराउंड ही देनी है। अच्छा, अगर बात करें आज की क्लास के बारे में तो टॉपिक तो आप सबको पता ही होगा, राइट, ठीक है, टॉपिक तो आपको पता ही होगा। टॉपिक के बारे में अगर बात की जाए तो टॉपिक है आपके लिए परिसंचरण तंत्र, ठीक है, परिसंचरण तंत्र जिसको हम लोग यहाँ पे आपका सर्कुलेटरी सिस्टम के नाम से जानते हैं। तो ये जो परिसंचरण तंत्र होता है यानी कि सर्कुलेटरी सिस्टम होता है। सर यूपी जीके का लिंक नहीं मिल रहा वाईटी पर, आ, इसके लिए मैं एक प्लेलिस्ट के लिए कह देता हूँ ना, वो प्लेलिस्ट से जो है आपको पूरा यूपी जीके ही मिल जाएगा, है ना। नहीं होगा तो फिर यहाँ पे जो है आपके लिए आ, वैसे तो यहाँ मेरे ग्रुप से तो हो नहीं पाएगा, चलो तीन चार वीडियोस मैं आपको यहाँ पे फॉरवर्ड कर दूंगा, उनको आप देख लेना, उसी से सर्च कर लेना, ठीक है। प्लेलिस्ट वैसे यहाँ पे आपके लिए होगी ना तो वो यूपी से जुड़े हुए एग्जाम की होगी। Wait a minute, wait a minute, चलिए माफ कीजिएगा। तो यहाँ पे हाँ जी Pushpanjali, good afternoon, good afternoon, स्वागत है आपका। पुष्पांजलि, आज बायो की क्लास कैसी लगी थी? ठीक थी ओवरऑल, कुछ समझ में आया था आज की क्लास में? तो बायो की क्लास हुई थी आप, ओके ओके टाइप में थी? हाँ जी ठीक है, चलिए ठीक, बढ़िया। तो यहाँ पे अगर दोस्तों बात करें आपसे, आपके लिए जो परिसंचरण तंत्र है इसको हम लोग इंग्लिश में सर्कुलेटरी सिस्टम के नाम से जानते हैं। और इस सर्कुलेटरी सिस्टम में दोस्तों कई सारी चीजें जो अभी आपने नहीं जानी, राइट। आज उन्हीं के बारे में हम लोग आपसे चर्चा करें। अच्छा, सुपर से भी ऊपर थी, चलिए धन्यवाद, थैंक यू, प्यार आप लोगों का। तो अगर दोस्तों बात करें यहाँ पे आपसे आज के लिए जो टॉपिक था सर्कुलेटरी सिस्टम, ठीक है। सर्कुलेटरी सिस्टम में सबसे पहले मैं आपको एक यहाँ पे मिनरल्स होते हैं, तीन मिनरल्स ऐसे होते हैं जिनका उपयोग जो है दोस्तों आपका शरीर करता है यहाँ पे आपके जो परिसंचरण तंत्र है उसको नियंत्रित करने के लिए, राइट। जिसमें से जो आपके लिए दोस्तों यहाँ पे जो दो इंपॉर्टेंट है, ठीक है, उसे आप डेली के डेली आप खाने में हर कोई इस्तेमाल करता है। बताओ वो कौन से दो मिनरल है। सुजीत जी गुड आफ्टरनून। यहाँ पे अगर दोस्तों सबसे पहली बात करें आपसे तो वो कौन से दो तीन मिनरल हैं जिसका उपयोग, जिसका उपयोग हृदय के द्वारा किया जाता है, हृदय के द्वारा किया जाता है, मतलब हृदय के यहाँ पे संचालन के लिए किया जाता है, ठीक है। तो हृदय के संचालन के लिए, और मैं कह रहा हूं वो जो दो हैं इसमें से उनको आप हर दिन हर समय यूज करते हैं। मिनरल पूछा मैंने, मिनरल ध्यान दीजिएगा, हृदय के संचालन के लिए उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों नोट कीजिएगा, यहाँ पे जो आपके लिए राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएंगे तीन, यानी कि सोडियम, दूसरा हो जाएगा आपके लिए यहाँ पर पी, अ, के से होता है ना पोटेशियम, ठीक है, सोडियम, सोडियम हो जाएगा, सोडियम के अलावा पोटेशियम हो जाएगा, ठीक है, सोडियम हो गया, सोडियम के अलावा पोटेशियम हो गया, और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे एक नाम और लिखिएगा आप लोग, यहाँ पे आपके लिए हो जाएगा क्लोराइड, यानी क्लोरीन, ठीक है। तो ये आपके लिए तीन ऐसे एलिमेंट्स हैं जिनका सबसे ज्यादा उपयोग आपके दोस्तों यहाँ पे जो आपका जो हृदय है उसको यहाँ पे आपका चलाने के लिए उपयोग किया जाता है। तो हृदय के संचालन के लिए कौन से तीन मिनरल्स हैं जिनका उपयोग किया जाता है, तो दोस्तों यहाँ पे आपकी आ, तो यहाँ पे आपके लिए हो जाएंगे सोडियम, पोटेशियम और इसके अलावा आपके लिए क्लोरीन, ठीक है। नाक की चोरी, नाक की क्या कर लिया आपने, चोरी कर ली, ठीक है। तो नाक की चोरी से दोस्तों यहाँ पे आपके लिए हो गए तीन एलिमेंट, सोडियम, पोटेशियम और इसके अलावा यहाँ पे आपके लिए क्लोरीन। तो ये तो पहली बात है। इसके अलावा अगर दोस्तों बात करें आपसे तो यहाँ पर आपके लिए जो है एक ऐसा हार्मोन भी होता है, नोट कीजिएगा, एक ऐसा हार्मोन भी होता है जिसके द्वारा, जिसके द्वारा हृदय की गति को दोस्तों आपका नियंत्रित किया जाता है, राइट। तो यहाँ पे अगर बात करें जिसके द्वारा हृदय की यहाँ पे दोस्तों आपके स्पंदन को या आपकी हृदय की गति को नियंत्रित किया जाता है, ठीक है। तो अगर बात करें दोस्तों क्या है, सर मेरा फर्स्ट डे ने मेरा ड्रीम तोड़ दिया, ड्रीम तोड़ दिया, मैं समझ ही नहीं पाया क्या मतलब हुआ यहाँ पे, ड्रीम तोड़ने का मतलब क्या हुआ। सर लास्ट वाला क्लास अभी तक अपलोड नहीं हुआ है, ओ ठीक है, इसके बारे में बात कर लेंगे कि यहाँ पे लास्ट क्लास अभी तक अपलोड नहीं हुआ है। अच्छा दो ही दिन तो हुए हैं, वेट अ मिनट, अरे कल से पहले ही तो हुई थी, गिव हिम अ टाइम, ठीक है, एटलीस्ट आज तक का पूरा दिन दे दो, फिर कल बताइएगा, ठीक है। भैया दो दिन तक लग जाते हैं, ऑब्वियस ही चीज है, बहुत हैवी वीडियोस होते हैं ये, इनको ऐप पे अपलोड करना अपने आप में चमत्कार है, राइट। इतना ऐप बर्दाश्त कर रही है, सोचो कितने तो सर्वर लगे होंगे इस ऐप, एक ऐप के लिए, राइट। अच्छा कल वाला हो गया है, लास्ट वाला नहीं हुआ है, ठीक है, मैं एक बार सर को रिमाइंड कर दूंगा, ठीक है। बायोलॉजी की क्लास का वीडियो, ठीक है, बायोलॉजी क्लास का वीडियो मैं एक बार रिमाइंड कर दूंगा, फिर देखिएगा सर क्या क्या करते हैं, ठीक है।
हम्म हम्म ठीक ठीक। तो यहाँ पे अगर दोस्तों बात की जाए आपसे, अब आपसे पूछा गया हार्मोन, ठीक है। अब देखो हार्मोन में अगर मैं आपसे बात करूं, ऐसा कौन सा हार्मोन है जो आपके हृदय पे डायरेक्टली इफेक्ट करेगा, ठीक है। सर एनडीए के अप्लाइंग डेट सेकंड जुलाई 2002 है, मेरा डेट ऑफ बर्थ एक जुलाई 2002। अच्छा अच्छा अच्छा, कोई बात नहीं, इट्स ओके फाइन, लाइफ है, राइट। एक एक दिन से भी फर्क पड़ता है, समझ सकते हैं चीज को। अरे चिल, कोई नहीं, सीडीएस देना, चल रहा हूँ कुछ खुश हो जाओ, सीडीएस देना, ठीक है। तो यहाँ पे अगर दोस्तों बात करें आपसे, तो आपके लिए वेट अ मिनट, 2002 है ना, अरे तो अभी आप वैलिड कहाँ हो फिर, मैं अभी तुमसे कह रहा हूँ, तो अभी वैलिड कहाँ हो अभी आप एग्जाम देने के लिए? अभी मेरे ख्याल से आपकी ये जो है सत्रह के राउंड है, तो कहाँ से वैलिड हो जाओगे, राइट। तो अगर बात करें आपसे पंद्रह, अच्छा नहीं नहीं, अच्छा आपकी एज निकल गई, ओके ओके, एज निकल गई है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, लेकिन फ्री होता फॉर्म। तो हृदय के स्पंदन के लिए मुझे बताइए ऐसा कौन सा आपके लिए हार्मोन होता है जो आपकी लड़ाई में सबसे ज्यादा काम आता है? आपकी लड़ाई में दोस्तों सबसे ज्यादा काम आता है, ऐसा कौन सा हार्मोन होता है, राइट। तो यहाँ पे आपके लिए मैं दो नाम लेता हूँ। पहला नाम है आपके लिए दोस्तों, यहाँ पे आपके लिए एक हो जाएगा, अगर मैं कहूं आपसे तो आपके लिए पिट्यूटरी ग्लैंड, और दूसरा हो जाएगा एड्रेनलिन। तो उसको हम लोग फ्लाइट और फाइट हार्मोन के नाम से भी जानते हैं। तो ऐसा कौन सा हार्मोन जो यहाँ पे आपके शरीर में दोस्तों लड़ने के लिए यहाँ पे आपका दोस्तों प्रभावी होता है? तो नोट कीजिएगा, एक नाम आपको मिलेगा एड्रेनलिन के नाम से पहला। दूसरा दोस्तों यहाँ पे आपके लिए हो जाएगा थायरॉक्सिन के नाम से। एक हो जाएगा एड्रेनलिन के नाम से, दूसरा हो जाएगा थायरॉक्सिन के नाम से। ये दो हार्मोन हो गए जो कि आपके हृदय के दोस्तों स्पंदन में कार्य करते हैं, राइट। वहीं इसी तरह अगर दोस्तों बात करें आपसे हृदय के संचालन के बारे में, तो दोस्तों यहाँ पे तीन मिनरल्स हैं आपके लिए, सोडियम, पोटेशियम और क्लोरीन, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये तो बात हुई दोस्तों मिनरल्स और मिनरल्स के अलावा यहाँ पे अगर बात करें आपसे तो आपके लिए हार्मोन। लेकिन दोस्तों अगर आप देखेंगे तो ये जो स्पंदन हो रहा है, ठीक है, ये जो स्पंदन हो रहा है दोस्तों आपके लिए, इस स्पंदन के बारे में अगर मैं आपसे बात करूं, इसका मैं आपको प्रॉपर डायग्राम दिखाना चाहता हूं, ये वाला। अब देखो, तो अगर आप इस डायग्राम को ध्यान से देखेंगे तो दोस्तों यहाँ पे देखो, एक चीज बताएं तुम लोगों को, हमेशा एक चीज याद रखना, लाइफ में कभी किसी चीज के पीछे मत जाना, बात समझो। जैसे मैं आपको एक उदाहरण देता हूं, जैसे आपके लिए यहाँ पे प्यार, ठीक है, लड़के हो चाहे लड़कियां हो, लड़के कहेंगे मैं उससे बहुत प्यार करता हूँ, लड़कियां कहेंगी मैं उससे बहुत प्यार करता हूँ, ठीक है। लेकिन एक चीज याद रखना दोस्तों कि अगर हमेशा अपनी मेहनत के पीछे जाओ, याद रखना इस चीज को, अगर हमेशा अपने पीछे, आप मेहनत के पीछे जाओगे तो कल तक तुम जिस चीज के लिए पीछे पड़े थे वो खुद तुम्हारे साथ चल के आएगी, पीछे नहीं आएगी, तुम्हारे साथ चल के आएगी।
राइट। तो हमेशा रखना, पुष्पांजलि चाहे कोई भी हो आपका, अगर कोई आपका मौका छूटा है, राइट, तो ये जान लेना कि अब आपको यहाँ पे अगले मौके के लिए और अच्छे से तैयारी करनी, ठीक है ना। कभी उसके लिए किसी चीज के लिए याद करो, तुम्हारे पास जिंदगी में इतना टाइम नहीं कि तुम पछतावा करो। जिंदगी में बहुत कुछ करने के लिए होता है, केवल तुम जितना कर पाओ उतना अच्छा है, ठीक है। एक चीज छूट गई दूसरा करो। मुझे बताओ, अगर मुझे सिर्फ एक चीज बताना, मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण देना आपकी रियल लाइफ से। अगर आपको आइसक्रीम खानी, समझना, अगर आपको आइसक्रीम खानी है, नहीं वही बताना तक, तो अगर आपको बताओ, आपको आपने उसी के लिए तो बता रहा हूँ, तो अगर आपको जैसे आइसक्रीम खानी है, ठीक, आप यहाँ पे बाइक से हो और आपने अचानक से आपका एक ठेला पीछे छूट गया जहाँ से आप रेगुलर में आइसक्रीम खाते थे, ठीक है, या फिर आपकी वो फेवरेट आइसक्रीम थी, ये समझो वो फेवरेट आइसक्रीम वाला था आपके लिए वाडीलाल। अब आप जैसे ही थोड़ा सा आपने ब्रेक लगाया तब तक आप पहुँच गए कहाँ पर, आपके आगे जाकर के यहाँ पे आपको मिल गया जो दूसरा यहाँ पे आपका आइसक्रीम वाला था, ठीक है। तो आप क्या करोगे, राइट, अब दुखी होगे कि वो छूट गया या आगे जाकर के आइसक्रीम खा लोगे, राइट, एग्जैक्ट क्या बोलो, क्या करोगे एग्जैक्टली, क्या करोगे, ठीक है। तो हमेशा याद रखना, भगवान ने कभी भी ये नहीं कहा है कि अपना समय बर्बाद करो पिछली चीजों के लिए, आगे की चीजों के लिए कितना मेहनत कर सकते हो ये भगवान ने जरूर कहा, ठीक है। तो अपना आज सही करो, ना कल ना कल। <laughs> ठीक है सुमित, मत खाना, ठीक है। तो अब चलिए, तो दोस्तों यहाँ पे अब हम लोग बात करेंगे आपसे आज हृदय के बारे में, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों एग्जैक्टली वो भी एक ऑप्शन है। तो देखिए यहाँ पे होता क्या है, जैसे नदियाँ, नोट कीजिएगा, जैसे दोस्तों नदियाँ आपकी हर एक शहर से निकल करके आपकी दोस्तों यहाँ पे समा जाती है एक समंदर में। कहाँ पे समा जाती है? समंदर में। इसी तरह से दोस्तों ये जो नदियाँ हैं, नदियाँ यहाँ पे आपके लिए आर्टरी है और आर्टरी के अलावा वेन, ठीक। और ये जो आर्टरी और वेन यानी कि आपके लिए शिरा और धमनी होती है आपके लिए, ये दोस्तों यहाँ पे आपकी जाके मिल जाती है, राइट। तो अगर मैं बात करूँ आपसे, ओ सो स्वीट ऑफ बहुत बहुत धन्यवाद, प्यार आप लोगों का, राइट। एक चीज मैं बता दूँ, मैं जितनी भी मेहनत करता हूँ ना सिर्फ आप लोगों के लिए करता हूँ, दैट्स इट। मेरा मोटो सिर्फ इतना है कि यहाँ पे जब भी मैं क्लास, ठीक है, हंड्रेड परसेंट अपना यहाँ पे पूरा आपको यहाँ पे दे सकूँ, और नंबर टू चीज आपको हर चीज आसान कर सकूँ, इतना है मेरा मकसद। तो यहाँ पे अगर दोस्तों बात करें आपसे, तो आपके लिए जैसे अगर मैंने कहा शिरा और धमनी, ये आपकी नदियाँ हैं, नदियाँ जाकर के एक समंदर में मिलती, तो ये समंदर क्या है दोस्तों? ये समंदर आपका हृदय है, समंदर आपका हृदय है। तो अगर दोस्तों बात की जाए समंदर के बारे में, तो नोट कीजिएगा, ये दोस्तों कहीं पर तो पहले जाकर के ज्वाइन होंगी, तो जो ज्वाइन होती है इसी को हम लोग सुपीरियर वीना केवा, ये जो ज्वाइन होती हैं इसी को हम लोग सुपीरियर वीना केवा और इंफीरियर वीना केवा के नाम से जानते हैं, राइट। अब दोस्तों अब बात करते हैं यहाँ पे आपके लिए, तो ये तो पहली चीज हो गई क्या, सुपीरियर वीना केवा, जो कि यहाँ पे आपके लिए जो गया उसको बाय बाय एंड जो आगे है उसकी का वेलकम. अरे वाह, क्या बात है, शाबाश, तुम्हें भी बहुत बढ़िया खैर एक चीज है, बहुत समझदार है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर बात करें आपसे तो आपके लिए, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा कि ये सुपीरियर वीना केवा आपका वो जगह है जहाँ पे कई सारी नदियाँ आपकी मिली, ठीक। तो ये तो बात हो गई बाहर बाहर के बारे में। अब थोड़ा अंदर चलते, अंदर आएँगे अगर दोस्तों हम लोग, तो अब जरा यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, ठीक है। यहाँ पे आपके लिए, हाँ देखो वहाँ पे दिखाते हैं, ये देखो, ठीक। तो अब आपका जो, इसको मैं येलो कलर से दिखाऊँगा, तो अब आपके लिए दोस्तों जो यहाँ पे आपका रक्त होगा ये आपका अंदर आएगा किसमें, सुपीरियर वीना केवा में। कहाँ पे आएगा आपके लिए, सुपीरियर वीना केवा, ठीक है। तो ये जो सुपीरियर वीना केवा होता है दोस्तों आपके लिए, जरा इसको समझने का प्रयास कीजिएगा। ये बहुत चौड़ा है क्योंकि ये समंदर है, राइट, और यहाँ से आपके लिए पानी और आपका रक्त जो है अब समंदर में मिलेगा। तो ये जा रहा है समंदर से देखो अंदर, ठीक। लेकिन जरा इसको देखो, ये गेट बार बार बंद हो रहा है, खुल रहा है। <clears throat> इसको जरा देखो, ये गेट बार बार बंद हो रहा है, खुल रहा है, ठीक। अब जरा ये तो आपका एक हिस्सा हुआ, ऐसे कटा है। अब जरा अंदर वाले को देखना तो ये वाला, ये है वो चीज जो एग्जैक्टली हो रही है, राइट, ये एग्जैक्टली हो रही है। और जरा गिनोगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको ऐसी तीन चीजें मिलेंगी, ये तीन है, ठीक। अब चूँकि ये तीन यहाँ पे आपके दोस्तों डंठलों से आपका जुड़ा होता है, तो इसीलिए यहाँ पर इसको हम लोग यहाँ पे आपका ये जो आपका दरवाजा है, पहला दरवाजा उस घर का है, इसको इसीलिए चूँकि तीन डंडियाँ हैं यहाँ पे आपकी, तो तीन डंडियाँ हैं आपके लिए। हाँ बताइए बताइए पुष्पांजलि। तो इसको यहाँ पे हम लोग आपका ट्राइकस्पिड के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं इसको हम लोग? यहाँ पे ट्राइकस्पिड के नाम से जानते हैं। तो ये हो गया यहाँ पे आपके लिए ट्राइकस्पिड वॉल्व, पहली चीज नंबर वन, ठीक है। हमें आपका पहला दरवाजा किसमें मिला, जिसमें आपके लिए तीन डंडियाँ लगी हुई हैं, वो है ट्राइकस्पिड वॉल्व। अब यही रक्त जो है दोस्तों, ये आपका देखो यहाँ पे नीचे आपका, सर आप में कुछ चेंज लग रहा है कैसा, बाल कट गए हैं, बाल कट गए हैं वो, हैं, यही लग रहा है ना, राइट। हाँ बाल, बाल थोड़े से ट्रिम करा लिए, ठीक है। अच्छा एक चीज आपको एक बढ़िया चीज बताएँ, कितने लोग हैं जो यहाँ पे मशीन से बाल कटवाते हैं? ऐसा कोई है जो यहाँ पे मशीन से बाल कटवाता है, राइट। तो अगर मशीन से कटवाओगे तो हमेशा याद रखना आपके बाल हमेशा बराबर कटेंगे, लड़कियों के लिए नहीं, लड़कों के लिए बता रहा हूँ, आपके बाल हमेशा बराबर कटेंगे, राइट। लेकिन अगर कैंची से कटवाओगे तो कैंची से कभी भी आपका बाल इक्वल नहीं आता है। तो जिनको इक्वल बाल पसंद है उनको मतलब ये चितरंजी बात नहीं चाहिए। मेरा यहाँ पे ये जो स्टाइल देखते हो ये स्टाइल नहीं है एक्चुअली में, ये सिर्फ बाल आगे आ जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपके लिए दोस्तों अगर बात करें आपसे तो याद रखना जिसको अगर इक्वल बाल चाहिए तो वो मशीन से ही कटवाना, कभी भी मशीन उससे कैंची से ना कटवाना। अरे बाबा रे, हाँ ये तो खैर सही बात, ठीक है। तो ये बात है ना। तो ट्राइकस्पिड वॉल्व का पहला दरवाजा कैसा था, उसमें तीन आपके यहाँ पे जो है डंडे लगे थे। अब यही रक्त जो है दोस्तों, ये देखो प्रेशर से ऊपर, ये देखो प्रेशर से ऊपर की तरफ जा रहा है, जा रहा है, ऊपर की तरफ जा रहा है। तो ये जो ऊपर की तरफ आपका यहाँ पे रक्त जाता है, इसको यहाँ पे हम लोग आपका ट्राई कस्पिड वॉल्व कहेंगे। ये क्या कहेंगे यहाँ पे आपका ट्राई कस्पिड वॉल्व के नाम से जानते हैं, ठीक है। ये आपके लिए ट्राई कस्पिड वॉल्व, ठीक है। तो यहाँ पे अगर बात करें आपसे, ठीक है विनय, तो यहाँ पे अगर दोस्तों बात करें आपसे तो ये हो गया आपके लिए ट्राई कस्पिड वॉल्व, समझिएगा। अब ये जो ट्राई कस्पिड वॉल्व है, आइए इसको एक बार दिखा देते हैं। ये देखो, ये वाला देख रहे हो, पक पक, ऐसा लग रहा है मुंह खुल रहा है, पक पक, <laughs> ये है आपका ट्राई कस्पिड वॉल्व, ठीक है। ये क्या है आपका पक, ये है आपका यहाँ पे ट्राई कस्पिड वॉल्व, अरे सॉरी, ये सॉरी, ये माफ कीजिएगा, ये हो जाएगा आपके लिए पल्मोनरी वॉल्व। ये कौन सा हो जाएगा यहाँ पे आपके लिए पल्मोनरी वॉल्व, ठीक है। दूसरे से मिल लिए, ठीक है। ये कौन सा है आपके लिए पल्मोनरी, पॉक पॉक, <laughs> ये है आपके लिए पल्मोनरी वॉल्व, ठीक है। ये क्या हो गया आपके लिए पल्मोनरी वॉल्व, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपके लिए पल्मोनरी वॉल्व, ठीक है। हिंदी में लिख देते हैं इसको पल्मोनरी वॉल्व। अच्छा एक चीज और याद रख लेना, हिंदी में भी आपको यही नाम मिलेगा पल्मोनरी वॉल्व, ठीक है। सर फिर से वही फिगर, <laughs> बस थोड़ा सा थोड़ा बर्दाश्त कर लो, थोड़ा और क्लियर हो रहा है ना, समझ में आ रही है। तो यहाँ पे अब आपको दो दरवाजे मिले, एक वो जिसमें तीन टांगे लगी थी, एक वो जो, जो आपका सीधे लंग्स की तरफ जाता है। अब प्यारे साथियों, मैंने आपको शायद पहले भी बता रखा है, अगर कोई चीज लंग्स से जुड़ी होती है तो उसको हम लोग पल्मोनरी के नाम से जानते हैं। किसके नाम जानते हैं? पल्मोनरी के नाम से जानते हैं, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यही रक्त जो है दोस्तों, ये आपका लौट के आता है आपका लंग्स से, तो लंग्स से जब आपका लौट के आता है तो इसमें आता है, राइट। तो ये जो दोस्तों आपका यहाँ पे इसमें आ रहा है, आप जरा देखो, तो ये एक वॉल्व है। अब इस पहले वॉल्व को देख लो, एक मिनट, ये देखो, ये वाला वॉल्व है। यहाँ पे आ, ये अगर दिखाया जाए, वेट अ मिनट, एक अच्छा एक वॉल्व देखो ना, ये दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है, ये ये वाला बता रहा है, ठीक है। ये देखोगे तो यहाँ पे देखो केवल दो आपको यहाँ पे जो है वो दिखेंगे, आपको डंडियां दिखेंगी, ठीक है। तो अगर इन दोनों डंडियों को देखोगे तो आपका जो रक्त है ये यहाँ से आ रहा है, ये वाला आ रहा है और यहाँ से आपका अंदर जा रहा है, ठीक, समझ रहे हो, दो है। तो दोस्तों चूंकि ये आपके दो होते हैं आपके, इसीलिए समझ में आया, तो ये यहाँ नहीं, ये वाला, तो चूंकि ये आपके लिए दोस्तों दो होते हैं, इसीलिए इसको यहाँ पे हम लोग आपका बाइकस्पिड के नाम से जानते हैं, ठीक है। इसको हम लोग क्या कहते हैं यहाँ पे आपका बाइकस्पिड के नाम से जानते हैं, ठीक है, बाइकस्पिड के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो ये जो बाइकस्पिड होता है, इसी को दोस्तों यहाँ पर हम लोग आपका यहाँ पे आपका मित्रल वॉल्व भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको हम लोग, इसीलिए यहाँ पे मित्रल वॉल्व के नाम से भी जानते हैं। तो बाइकस्पिड वॉल्व जिसकी दो टांगे थी, तो पहले तीन टांगे मिली, फिर लंग्स में घुस गया पल्मोनरी वॉल्व, फिर आपका दोस्तों यहाँ पे दो टांगों पे आ गया, तीन टांगों से होता हुआ, तो बाइकस्पिड वॉल्व। और इसके अलावा दोस्तों फिर चला जाता है बाहर हवा खाने, समझिएगा अभी मैंने क्या कहा, फिर चला जाएगा बाहर हवा खाने, तो जरा फिर से आइएगा, फिर चला जाएगा बाहर हवा खाने, इससे जो, जो सफेद वाली दिख रही है ना, फिर चला जाएगा बाहर, ये वाला एक्चुअली यहाँ पे साइड से निकला होगा, साइड से यहाँ पे निकला होगा बाहर हवा खाने, इसको जो कि हवा खाने जा रहा है, तो इसको यहाँ पे हम लोग आपका दोस्तों एरोटा वॉल्व, क्या कहते हैं इसको यहाँ पे हम लोग आपका एरोटा वॉल्व के नाम से जानते हैं। तो ये है आपके लिए एरोटा वॉल्व, ठीक है, तो बाहर हवा खाने चला गया। ये आपके लिए हो गया यहाँ पे मित्रल वॉल्व, जिसको हम लोग यहाँ पे आपका बाइकस्पिड वॉल्व के नाम से जानते हैं। अभी हिंदी में बेटा लिख रहे हैं, दो मिनट का समय देना। बाइकस्पिड वॉल्व के नाम से जानते हैं। तो ये हो गया आपके लिए मित्रल वॉल्व, ये हो गया यहाँ पे आपके लिए बाइकस्पिड वॉल्व, ये क्या हो गया आपके लिए यहाँ पे बाइकस्पिड वॉल्व, और ये हो गया आपके लिए एरोटा वॉल्व, ये क्या हो गया आपके लिए यहाँ पे एरोटा वॉल्व। ठीक है, टेक योर टाइम, आराम से देख लीजिए। फिर मैं यहाँ पे आपको एक चीज और बताऊं, ठीक है। तो ये तो था यहाँ पे आपके लिए जो पहला टॉपिक था जो हृदय के बारे में था, ठीक है। पूरा फ्लो हम लोगों ने अभी सीखा। इसके अलावा यहाँ पे आपके लिए जो है हम लोगों ने पूरे का पूरा यहाँ पे आपका डायग्राम देखा फ्लो का। कोई सवाल हो तो वो पूछ लीजिएगा, अगर कोई सवाल या डाउट हो तो वो जरूर पूछेगा। टेक योर टेन सेकेंड्स, आराम से देखिए, ठीक है। फिर मैं आपको यहाँ पे कुछ सवाल पूछूंगा, उनके वो सवाल इसी के आधार पे ही होंगे, ठीक है। ओहो, ये देखा अपना आप कलर चेंज हो गया था। एक से एक सुविधाएं हैं पीपीटी <laughs> कहीं हमें नहीं पता होती। फिर से करके देखें, अरे अरे <laughs> ये सही बोलो, क्लियर हो गया, समझ में आ गया? कंफर्म कीजिएगा एक बार अगर क्लियर हो गया हो तो। हम्म, आ गया सर? कोई प्रैक्टिस सेट बताइए। प्रैक्टिस सेट यहाँ पे आपके लिए कौन से एग्जाम के लिए, ये जो आप तैयारी करो UPSSSC की या फिर इसके अलावा। देखो UPSSSC का अगर लेखपाल की बात की जाए तो स्पीडी का प्रैक्टिस सेट आता है लेखपाल में, परीक्षा वाणी का आता है, घटना चक्र का आता है, कोई भी उठा लो। कितने सारे उसमें, इसमें UPSSSC में तो दो तीन आपके लोकल भी आते हैं, उपकार का आता है, ठीक है, इसके अलावा पैरामाउंट का आता है UPSSSC का, आपको Safalta का मिल जाएगा UPSSSC का। अच्छा हाँ, Safalta में तो फ्री है, डाउनलोड करके कर लो प्रैक्टिस सेट, प्रैक्टिस सेट सारे फ्री हैं यहाँ पे, ये शायद आप लोगों को पता ना हो, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे दोस्तों पहला सवाल जरा मुझे बताइएगा। आप देखो मैं केवल आपको नाम बता दूं। यहाँ पे दोस्तों अगर आप देखेंगे तो इसको अगर मैं यहाँ पे इस तरह से बीच में डिवाइड करूंगा, समझिएगा, तो ये आपका लेफ्ट साइड हो जाएगा, ये आपका राइट साइड, ठीक है। ऊपर वाले जो भी चीज हो उसको हम लोग ऑरिकल या फिर आपका यहाँ पे दोस्तों अगर कहें तो नीचे वाले को हम लोग वेंट्रिकल के नाम से जानते हैं, एट्रियम भी कहते हैं इसको, ठीक है, ऑरिकल कह रहे हैं, ठीक है। तो ऑरिकल और वेंट्रिकल के नाम से जानते हैं। ऊपर वाले जो भी हो, चाहे राइट हो लेफ्ट हो, ऑरिकल, नीचे वाले को हम लोग वेंट्रिकल कहते हैं। तो यहाँ पे अगर दोस्तों बात करें तो ये वाला हिस्सा आपका क्या बन गया, ये बन गया आपके लिए लेफ्ट ऑरिकल। इसी तरह से ये वाला कौन सा बन गया, ये बन गया राइट ऑरिकल। नीचे वाला क्या बन गया आपके लिए दोस्तों, ये बन गया लेफ्ट वेंट्रिकल, और दोस्तों इसके नीचे वाला बन गया राइट वेंट्रिकल। चार भाग हो गए, ठीक है। अब इसी से जुड़े हुए आपके लिए सवाल होंगे, जरा ध्यान से देखिएगा। पहला प्रश्न आपके लिए, पहला सवाल जरा मुझे बताइएगा दोस्तों कि यहाँ पे आपके लिए जो अगर मैं कहूँ राइट ऑरिकल से या एट्रियम से जब आपका जाता है दोस्तों आपका राइट वेंट्रिकल की तरफ, तो यहाँ पे कौन सा तीन आपका दरवाजा पड़ता है, तीन कुंडियों वाला दरवाजा पड़ता है? हाँ जी, हाँ जी, स्वागत। हाँ जी, हाँ जी, कौन सा दरवाजा पड़ेगा जरा फटाफट बताइएगा। अगर मैंने कहा आपसे राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल की तरफ, तो यहाँ पे कौन सा दरवाजा पड़ेगा? हाँ शाबाश, सबसे पहले सुमित का राइट आंसर आया है। क्विकली बताया, तीन पैरों का जो दरवाजा पड़ता है उसका नाम क्या होगा, क्विकली बताइएगा। यहाँ पे अगर कहें दोस्तों आपके लिए तीन पैरों का दरवाजा कौन सा होगा? हम्म, अरे तीन पैरों का जो दरवाजा था उसको हम लोगों ने क्या कहा था यहाँ पे आपके लिए? ट्राइकस्पिड। क्या कहा था यहाँ पे आपके लिए? ट्राइकस्पिड। ठीक है, यहाँ पे हम लोगों ने उसको क्या कहा था आपका? ट्राइकस्पिड वॉल्व का। ठीक है रिचा, तो यहाँ पे आपके लिए हो जाएगा ट्राइकस्पिड, तीन पैरों वाला था। ऑप्शन दे दे, चलो ठीक है मैं नाम लिख देता हूँ। पहला था आपके लिए ट्राइकस्पिड वॉल्व, अब केवल आपको नंबर बताना होगा, ठीक है। दूसरा हो जाएगा आपके लिए यहाँ पे पल्मोनरी वॉल्व, तीसरा हो जाएगा यहाँ पे आपके लिए बाइकस्पिड, या फिर बाइकस्पिड के अलावा अगर बात करें आपसे तो एक तो बाइकस्पिड था, दूसरा मित्रल वॉल्व, और चौथा हो जाएगा यहाँ पे आपके लिए ट्राइकस्पिड, पल्मोनरी, बाइकस्पिड, और एक और हो जाएगा आपका एरोटा, एयर खाने गया था एरोटा, ठीक है। सर आंसर बता के ऑप्शन क्यों दे रहे हैं? नहीं नहीं ऐसा ठीक है। तो अच्छा अगला बताना आप जरा, एक और बताना ध्यान से, वो सारे पार्ट्स एक बार देख लो। सब रब हो गया। राइट ऑरिकल था, राइट लेफ्ट ऑरिकल था, लेफ्ट वेंट्रिकल था, राइट वेंट्रिकल था, ठीक। चलिए अब आपके लिए सवाल, अब मुझे सिर्फ ये बताइएगा कि यहाँ पे अगर मैं कहता हूं आपसे राइट, हाँ नहीं, लंग्स से राइट ऑरिकल की तरफ यहाँ पे कौन सा आपके लिए दोस्तों प्रेजेंट होता है जिसमें दो टांगे होती हैं? क्विकली आंसर आना चाहिए इसमें, तो इस पे आंसर रुकना ही नहीं चाहिए था। डाइकस्पिड कहेंगे, बाइकस्पिड कहेंगे महाराज। हम्म, कौन सा होगा? क्विकली क्विकली। हाँ कहाँ गए सब लोग? लगातार आंसर चाहिए यहाँ पे, तो लगातार आंसर आने चाहिए। हाँ मतलब दो, तो यहाँ अच्छा डाई का मतलब तो यहाँ पे बाई, हाँ वो सही है, वो भी सही है आपका, ठीक है। तो यहाँ पे अगर बात करें आपसे, आपके लिए राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर थ्री। अगला प्रश्न, यहाँ पे अगर मैं कहता हूं आपसे तो आपके लिए लेफ्ट वेंट्रिकल से शरीर के बाहर कौन सा वॉल्व होता है जो हवा खाने जाता है? लेफ्ट वेंट्रिकल से शरीर के बाहर यहाँ पे कौन सा होता है जो आपके हवा खाने जाता है? किसी का आंसर यहाँ पे गलत ना हो, नंबर वन। दूसरी चीज, सबसे जल्दी आंसर चाहिए।
हम्म कौन सा हो जाएगा आपके लिए? तो प्यारे साथियों नोट कीजिएगा, यहाँ पे जो आपके लिए राइट आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर। हो गया? इजी हो गया? ऐसा कोई जिसको अभी भी यहाँ पे समझ में ना आया हो? क्लियर है? ठीक है, पुष्पांजलि याद हो गया? चलो शाबाश। अब देखो यहाँ पे अगर मैं बात करूं आपसे, अब आ, इसी तरह से यहाँ पे आपके लिए कुछ और भी चीजें होती हैं, ठीक है। जैसे जैसे अगर मैं बात करूं आपसे हृदय, नंबर वन पॉइंट हृदय। हृदय जो है आपके लिए मुझे बताना, क्या ये अपनी इच्छा से चलता है या ये आपकी इच्छा से चलता है? ये आपकी इच्छा से चलता है या अपनी इच्छा से, खुद से चलता है? तो क्या बताओगे? अपनी इच्छा से। तो यहाँ पे दोस्तों अगर अपनी इच्छा से चलता है तो इसको हम लोग इनवॉलेंट्री कहते हैं, ठीक। इसी तरह से अगर बात करें फेफड़ा, फेफड़ा भी क्या है, अपनी इच्छा से यहाँ पे आपका यहाँ पे जो सांस ले रहा है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों जितनी भी इनवॉलेंट्री फंक्शंस होते हैं, नोट कीजिएगा, इनको आपका जो नियंत्रण होता है, इनके लिए जो दोस्तों आपके लिए नियंत्रण कक्ष होता है आपका, ये दोस्तों कहाँ पे होता है? तो ये आपका दोस्तों ब्रेन में होता है, जिसको हम लोग मेड्यूला ओब्लोंगाटा के नाम से जानते हैं। ये नोट करो, यहाँ पे इसको हम लोग आपका मेड्यूला ओब्लोंगाटा के नाम से जानते हैं, पहली चीज, ठीक है। तो ये हो गया आपके यहाँ पे मेडुला ओब्लोंगाटा। आगे बढ़े। अब यहाँ पे अगर दोस्तों इसके अलावा अगर बात करें आपसे, तो आपके लिए ये जो हृदय होता है ना, ठीक है, ये हृदय जो है एक्चुअली में यहाँ पे आपके लिए आ, चलो हृदय की पहले आपको बीमारियां बता दें, कई सारी बीमारियों के नाम सुने होंगे, ठीक है। पहले बीमारी कर लेते हैं क्योंकि हृदय कर लिया है, अब हृदय से कुछ बीमारियां समझना। तो यहाँ पे एक्चुअली में देखो एक चीज पहले बता दें, अगर आप कभी भी इसकी आउटर कवरिंग को देखोगे, ये वाली जो आउटर कवरिंग है, बाहरी परत, जैसे अगर बात करें जैसे आलू का छिलका, ठीक, तो यहाँ पे उसको हम लोग पेरिकार्डियम, क्या कहते हैं आपका, पेरिकार्डियम के नाम से जानते हैं, ठीक। दूसरी चीज, दूसरी चीज अनन्नास सबने खाया है, तो अनन्नास को तुम लोग बाहर से खाएंगे कि हम लोग अनानास को अंदर से खाते हैं? अंदर से खाया जाता है, उसका छिलका उतार के खाया जाता है, राइट। तो ये जो इसकी अंदरूनी परत होती है, इस अंदरूनी परत का नाम लिख लीजिएगा, इसको यहाँ पे एंडोकार्डियम कहते हैं। क्या कहते हैं आपका? एंडोकार्डियम के नाम से जानते हैं, ठीक है। बस यहीं से आपके लिए दो बीमारियां बनती, ठीक। अब पहले बीमारियों के बारे में आपसे चर्चा करते हैं। हाँ देखिए, सबसे पहली जो बीमारी आपकी ब्लड से जुड़ी हुई होती है उसको हम लोग यहाँ पे ल्यूकेमिया कहते हैं।
ठीक है, यहाँ पे बीमारियों के बारे में बात कर रहे हैं आपसे, बीमारियाँ, ठीक, इसको हम लोग डिजीज कहेंगे, ठीक, क्या कहेंगे आपका, डिजीज कहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर बात करें आपसे एग्जैक्टली फर्स्ट का नेम बताया, अभी बता रहे हैं। तो यहाँ पे अगर बात करें आपसे तो आपके लिए देखो पहले इस चीज को क्लियर कर लो कि अगर आपका हृदय कुछ इस तरीके से बना है, ठीक, तो यहाँ पर जो आपके लिए बाहरी परत होगी माने ये वाली, जो इसके ऊपर वाली परत होगी माने ये वाली, इसको यहाँ पे हम लोग आपका पेरिकार्डियम कहेंगे। स्पेलिंग को थोड़ा ध्यान से देखिएगा, पेरिकार्डियम कहेंगे। और वहीं जो इसके लिए आपकी दोस्तों अंदरूनी यहाँ पे आपके लिए रेखा हो जाएगी ये वाली, जो इसके लिए अब आपकी अंदरूनी यहाँ पे आपके लिए लेयर हो जाएगी ये वाली, इसको हम लोग एंडोकार्डियम कहेंगे। क्या कहेंगे आपका, एंडोकार्डियम के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो अगर बात करें सबसे पहली बीमारी के बारे में तो नोट कीजिएगा, यहाँ पे सबसे पहली बीमारी होगी आपके लिए ल्यूकेमिया। रक्त से जुड़ी हुई बीमारी है ल्यूकेमिया। क्या होता है ल्यूकेमिया? ल्यूकेमिया का मतलब होता है दोस्तों आपको यहाँ पे अगर ब्लड कैंसर हो जाए, क्या होता है एक ब्लड कैंसर, तो समझिएगा हमेशा। अच्छा आपको पता होगा कि आपका जो रक्त, अच्छा रक्त आपका कहाँ बनता है, पता है रक्त कहाँ पे बनता है? रक्त निर्माण के बारे में मैंने पहले बताया है कहाँ बनता है, हाँ ना बताया है, फिर से एक बार बता देते हैं। बहुत कुछ होता है रक्त में। <laughs> तो यहाँ पे अगर बात करें आपसे तो आपके लिए यहाँ बता दें, तो देखिए यहाँ पे अगर बात करें आपसे रक्त निर्माण के बारे में, दो बातें, बस दो बातें हैं जो आपको यहाँ पे याद रखनी है। रक्त निर्माण, इसको हम लोग ब्लड फॉर्मेशन कहते हैं, अस्थि मज्जा, शाबाश बेटा सुनिए, यहाँ पे इसको हम लोग क्या कहते हैं, ब्लड फॉर्मेशन के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो ये जो ब्लड फॉर्मेशन होता है आपके लिए, जरा समझिएगा, ये आपका दो तरीके से होता है। एक होता है वयस्कों में, जिनको हम लोग एडल्ट कहते हैं। अच्छा आप लोग किसमें आते हो जरा चुनना, ऑप्शन नंबर वन में आते हो या फिर चिल्ड्रन यानी कि छोटे बच्चों में आते हो, किसमें आते हो, ऑप्शन नंबर वन या ऑप्शन नंबर टू? हाँ शाबाश, सब लोग ऑप्शन नंबर टू कह रहे हो, ऐसा क्यों? <laughs> क्योंकि आप लोग आते हैं ऐसी <laughs> ठीक, तो यहाँ पे अगर बात करें आपसे तो आपके लिए जो वयस्क होते हैं, नोट कीजिएगा, वयस्कों में जो आपका ब्लड बनता है वो बोन मैरो में बनता है, नंबर वन पॉइंट, ठीक है। तो बोन मैरो में हमेशा नहीं बनता है, केवल वयस्कों में बनता है। क्यों बनता है? क्योंकि उनमें हड्डियां डेवलप हो चुकी हैं, इसलिए अब हड्डियों ने यहाँ पे जिम्मेदारी ली, ठीक है। अभी इसी हड्डी जुड़ा हुआ एक और चीज बताते हैं आपको। अच्छा हड्डी तो बढ़ाना नहीं ना, ये तो आपका ब्लड वाला है। तो यहाँ पे अगर बात करें आपसे चिल्ड्रन, चिल्ड्रन में दोस्तों दो जगह आपका ब्लड बनता है, उन अंगों में जो ज्यादा डेवलप होते हैं बच्चों में, इसीलिए यही एक रीजन है। तो यहाँ पे एक नाम हो जाएगा आपके लिए स्प्लीन, दूसरा नाम हो जाएगा लिवर।
इसको यहाँ पे हम लोग आपका यकृत कहते हैं। क्या कहते हैं यहाँ पे आपका यकृत कहते हैं। तो एक तो स्प्लीन हो गया, दूसरा हो गया आपके लिए लिवर, जहाँ पर आपके लिए हमेशा जो है आपका रक्त बनता है, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा अगर बात करें आपसे तो आपके लिए बेटा हम्म, हाँ, तो यहाँ पे दोस्तों आपके लिए ये बात हो गई, ठीक। इसी तरह से अगर बात की जाए आपसे तो ये तो आ गया आपके लिए रक्त निर्माण के बारे में, ठीक है। लेकिन अगर दोस्तों बात की जाए आपसे, अब ये जो रक्त निर्माण हम लोग देख रहे थे, अब इसी में दोस्तों जो आपका यहाँ पे निर्माण है, समझिएगा, जो आपका प्रोडक्शन है, जो निर्माण है, ये आपका अनियंत्रित हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा आपके लिए? अनियंत्रित हो जाएगा, तो इसको हम लोग ब्लड कैंसर। तो जब आपका दोस्तों ब्लड फॉर्मेशन अगर आपके कंट्रोल में ना रहे तो ये होता है आपके यहाँ पे क्या, यहाँ पे दोस्तों आपके लिए ब्लड कैंसर, जिसको हम लोग ल्यूकेमिया कहते हैं, हिंदी में ल्यूकेमिया कहते हैं, ठीक। पहली चीज नंबर वन। दूसरा पॉइंट, दूसरा पॉइंट दोस्तों यहाँ पे क्या हो जाएगा आपके लिए, दूसरा पॉइंट होगा दोस्तों कि यहाँ पर जब भी अगर बात की जाए आपसे रक्त के बारे में तो दो चीजें होती हैं, एक होता है हाइपरटेंशन और दूसरा होता है हाइपोटेंशन। कई बार आप लोगों ने दोस्तों सुना होगा कि मुझे बीपी की बीमारी है, सुना है ना, मुझे बीपी की बीमारी है, मुझे ब्लड प्रेशर की बीमारी है, राइट। तो यहाँ पे अगर बात की जाए आपसे दोस्तों, ये जो बीपी की बीमारी है, ये जो हाइपरटेंशन है, हाइपरटेंशन का मतलब होता है दोस्तों आपका जो ब्लड प्रेशर यानी बीपी है, जो आपका ब्लड प्रेशर यानी कि जो आपका बीपी है वो ज्यादा हो गया, वो क्या हो गया आपके लिए, वो वो हाई हो गया। और हाई का मतलब होता है कि वो जो 120 से ज्यादा है, हाई का मतलब क्या होता है, 120 एम एम एच जी से या 80 एम एम एच जी से ज्यादा है, नॉर्मल वाले मिनिमम से ज्यादा या मैक्सिमम से ज्यादा, ठीक है। तो ब्लड प्रेशर जब आपका हाई होता है तो उसको हम लोग कहते हैं हाइपरटेंशन। होता क्या है इसमें ये जान लो, यहाँ पर आपके शरीर में झंझनाहट सी रहेगी, ऐसा लगेगा आपके यहाँ पे जो नशे हैं वो बहुत तेज भाग रही हैं, ठीक है, झंझनाहट सी रहती है आपके शरीर में और आपको घबराहट सी हुई, हृदय इतना यहाँ पे टेंशन में आपको यहाँ पे जो है इतना ज्यादा प्रेशर में आ चुका है कि वो आपको घबराहट सी होने लग जाएगी। दो चीज, झंझनाहट सी रहेगी, दूसरा अंदर से घबराहट सी रहेगी, यह है हाई ब्लड प्रेशर। इसी तरह से दोस्तों हाइपोटेंशन क्या होता है कि जब यहाँ पे आपके लिए लो ब्लड प्रेशर बन जाता है, नोट कीजिएगा, जब यहाँ पे आपके लिए लो ब्लड प्रेशर बन जाएगा तो उसको हाइपोटेंशन के नाम से जाना जाता है। माने जब 80 एम एम एच जी से भी आपका रक्त कम हो जाएगा, तो एक हो गया आपके लिए हाइपरटेंशन, दूसरा हो गया आपके लिए हाइपोटेंशन, ठीक है। अब इसके अलावा अगर दोस्तों बात करें आपसे, फिर यहाँ पे आपके लिए एक और दो बीमारियाँ होती हैं एक साथ, और ये बीमारियाँ एक के बाद एक आती है इंसान को। एक को हम लोग यहाँ पे आपका एंजाइना के नाम से जानते हैं और दूसरे को हम लोग प्यारे साथियों यहाँ पे अगर बात करें आपसे तो एंजाइना के साथ साथ यहाँ पे आपके लिए हो जाएगा हार्ट अटैक। एंजाइना के साथ साथ क्या हो जाएगा आपके लिए? हार्ट अटैक।
ठीक है? बीपी और शुगर बच्चों यंगस्टर्स को भी हो सकता है। अच्छा एक चीज और, जब तक आपकी एज यहाँ पर 24 साल नहीं होती है, जब तक आपकी एज यहाँ पे 24 साल नहीं होती है तब तक हर कोई मेरा प्यारा छात्र हृदय के दोस्तों रोगों से बचा हुआ है, ठीक है? मेरा प्यारा छात्र यहाँ पे हृदय के रोगों से बचा हुआ। तो यहाँ पे दोस्तों अगर बात करें आपसे तो आपके लिए जो हृदय रोग होता है, नोट कीजिएगा, ये आपका 24 के बाद ही होता है, ठीक है? अब एंजाइना और हार्ट अटैक के बारे में आपको कुछ बताऊंगा, जरा ध्यान से देखो। ये देखो, ये देख रहे हो, ये आपके लिए एक नस है जिसको हम लोग आर्टरी के नाम से जानते हैं, ठीक है? ये आपके लिए एक नस है जिसको हम लोग आर्टरी के नाम से जानते हैं, ठीक। अब आपने क्या है, आपने खूब यहाँ पे दोस्तों पूरी सब्जी खाई, समझिएगा। अब आप लोगों ने दोस्तों यहाँ पे खूब सारी पूरी सब्जी खाई। अब पूरी सब्जी खाने से आपके आपकी जो यहाँ पे आर्टरीज थी जो हृदय में जा रही थी, उसमें थोड़ा सा, ये क्या है आपका, ये थोड़ा सा फैट जमा हो गया, बस थोड़ा सा। तो जब थोड़ा सा फैट जमा होता है तो कभी-कभी हल्की सी दिक्कत आती है, अचानक लगता है कि यहाँ पे दिल जो है आपका हल्का सा कभी-कभी धड़क गया, कभी-कभी, राइट। <laughs> कई सारे लोग हैं, ऐसा थोड़े ना, ऑफिस का काम होता है तो कोई ना कोई याद कर ही लेता है, है ना, ये है। तो यहाँ पे अगर दोस्तों बात करें आपसे तो आपके लिए क्या हो गया, थोड़ा सा अगर फैट जमा हो गया तो इसको हम लोग यहाँ पे आपका यहाँ पे जो है दोस्तों कोरोनरी आर्टरी डिजीज के नाम से जानते हैं, ठीक। अब ये क्या हुआ दोस्तों, यही फैट जो है आपका थोड़ा सा और बढ़ गया दोनों साइड से। अब देखो तो यहाँ पे प्रेशर क्या हो गया, ज्यादा हो गया, लेकिन पहले से थोड़ा सा ज्यादा है ये प्रेशर। तो इसको हम लोग यहाँ पे एंजाइना कहते हैं। एंजाइना का जरा मतलब समझिएगा कि ये जो एंजाइना होता है आपके लिए, इसमें दिल जो है आपका दर्द करता है। कभी कभी देखा है ना किसी को, आपने देखा होगा अचानक से वो जरा दिल लेके बैठ गया, कहता बहुत तेज दर्द हो रहा है, ठीक है, और कुछ देर बाद ठीक हो जाता है। कभी कहता बहुत तेज दर्द हो रहा है, कभी कभी ठीक हो जाता है, फिर कुछ देर के बाद। तो दोस्तों ये जो बीमारी होती है जिसमें रक्त जो है दोनों साइड से आपका जम रहा है, तो कभी कभी वो ब्लड फंस जाता है, कभी कभी ब्लड क्या होता है वो फंस जाता है, इसकी वजह से वो दर्द उत्पन्न करता है। प्रेशर हो रहा है ना तो दर्द कर रहा है, थोड़ी देर बाद ब्लड यहाँ पे फिर से नॉर्मल हो जाता है, फिर से वो चलने लग जाता है, राइट। तो यहाँ पे अगर बात करें आपसे तो इसको कहते हैं हम लोग एंजाइना, ये एंजाइना का दर्द होता है। और लास्ट में होता है दोस्तों आपके लिए हार्ट अटैक, जब यहाँ पे ये आपके लिए क्लॉग हो जाता है, मतलब अब रक्त वापस लौटने लगता है, तो ये सूना हो गया, यहाँ पे रक्त नहीं रहा, हार्ट आपका हृदय ब्लड से खाली हो गया, आपको पड़ा हार्ट अटैक। इसीलिए हार्ट अटैक का आदमी सीधे के सीधे बिना कुछ बोले ही चला जाता है, राइट। क्या बताओ। तो यहाँ पे अगर बात करें आपसे तो ये है आपके लिए तीन आपकी बीमारियों की स्टेज, कोरोनरी आर्टरी, एंजाइना और हार्ट अटैक। याद रखिएगा ये एक के बाद एक आती है। तो ये थी आपकी सारी डिजीज।
राइट। उम्मीद करता हूं यहां तक मैंने आपको जो है सारी डिजीज के बारे में बता दिया होगा। यहां तक आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा। ल्यूकेमिया, हाइपरटेंशन, हाइपोटेंशन, एंजाइना और हार्ट अटैक। इसके अलावा हम लोगों ने यहाँ पे शुरुआत में देख लिया कोरोनरी आर्टरी डिजीज के बारे में, ठीक है। कोरोनरी आर्टरी डिजीज के बारे में हम लोगों ने शुरू में ही देख लिया, ठीक है। तो यहाँ पे रक्तचाप क्या है आपका, ये रक्तचाप जो है आपका दोस्तों ये उच्च हो चुका है। यहाँ पे दोस्तों निम्न रक्तचाप है, यहाँ पे क्या हो गया आपके लिए दोस्तों, निम्न रक्तचाप है, ठीक है। यहाँ पे आपके लिए दोस्तों ये ल्यूकेमिया, यहाँ पे क्या होगा, ब्लड कैंसर हो गया आपके लिए, यहाँ पे ब्लड कैंसर हो गया, ठीक है। <laughs> नहीं नहीं अभी नहीं, अभी नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर बात करें आपसे तो आपके लिए, अच्छा okay okay, thank you thank you. तो यहाँ पे अगर बात करें आपसे तो आपके लिए तो ये क्या हो गया, ब्लड कैंसर हो गया, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपके लिए ये सारी डिजीज है, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ पे कल हम लोगों ने आपका हार्ट के बारे में पढ़ा था, ब्लड वेसल्स, ब्लड के बारे में पढ़ा था। अब देखिए यहाँ पे कुछ चीजें आपको दिखानी थी, वो जरा देख लीजिएगा एक बार। आप देखो कभी भी अगर पल्मोनरी शब्द आ जाएगा, कभी भी अगर ब्रैकियल शब्द आ जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पे प्यारे साथियों ये इसका सीधा सा मतलब है आपके फेफड़ों से। तो फेफड़ों की जो नसें होती हैं इनको हम लोग पल्मोनरी और ब्रैकियल के यहाँ पे नाम से जानते हैं, ठीक। इसी तरह से अगर बात करें दोस्तों यहाँ पे आपसे तो आपके लिए नेक्स्ट थोरेसिक भी आपका वही होता है, थोरेसिक भी फेफड़ों से ही जुड़ा होता है, राइट। हेपेटिक, हेपेटिक अगर कभी शब्द आ जाएगा तो ये आपका लिवर से जुड़ा हुआ, लिवर की यहाँ पे बात की जाएगी। और अगर रेनल आ जाएगा तो रेनल का मतलब हो जाएगा आपके लिए किडनी से जुड़ी हुई आपकी आर्टरी। किडनी को हम लोग वक वृक्क कहते हैं, लिवर को हम लोग यकृत कहते हैं, और फेफड़े का मतलब लंग्स। बोलो क्लियर हो गया? टेक योर टाइम, आराम से पहले देख लो, टेक योर टेन सेकेंड्स, जो पढ़ाया है एक बार देख लीजिए, ठीक है। ओ सच्ची में कहाँ पे, कहाँ पे देखी थी? हम्म, हाँ जी, क्लियर हो गया यहाँ तक? ओके, बढ़िया किया। तो यहाँ पर दोस्तों अगर बात करें आपसे तो आपके लिए ये हो गया, ठीक है। अगर इसमें कोई कंफ्यूजन हो, कोई समस्या हो तो शब्दों से जुड़ी हो तो वो पूछ लो, वरना आगे बढ़ते हैं। ये पल्मोनरी हो गया, थोरेसिक हो गया, हेपेटिक हो गया, रेनल हो गया और ब्रैकियल हो गया, ठीक है। चलिए बढ़िया, तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। आगे बढ़ते हैं यहाँ पे आप जरा आपको कुछ और चीजें भी बताते हैं, ठीक है। जैसे मैंने आपसे कहा कि आपके लिए जो मानव होता है, समझिएगा, आपके लिए जो मानव होता है इसमें दोस्तों एक दो तीन चार यहाँ पे आपके चैम्बर होते हैं। तो ये मानव में और मानव के अलावा अगर बात करें आपसे तो आपके मैमल में होते हैं, ठीक है।
ज़रूर ज़रूर पुष्पांजलि, चलो बना ही लेते हैं, ठीक है। मानव, अब सोच रहे हैं यहाँ पे फ़ोटोज़ भी डाला करें, हैं, घूमने घामने वाली। तो यहाँ पे मानव मानव के अलावा जो मैमल्स होते हैं, वो भी यहाँ पे आपके लिए जो है, ये आपके जो है, क्या करते हैं आपके लिए, यहाँ पर चार चैम्बर के यहाँ पे आपके हृदय में होते हैं, ठीक लेकिन अगर बात करें आपसे तो यहाँ पे दोस्तों दो चैम्बर वाले भी हैं। दो चैम्बर वाले कौन है आपके लिए? मछलियाँ। नोट करते जाना, इसको आपको यहाँ पे याद करा दे। पानी में दो चैम्बर है, पानी से बाहर आए एक चैम्बर बढ़ गया, यानी कि एम्फीबियन। एम्फीबियन का मतलब क्या हो गया? जैसे मेंढक जैसे मेंढक, ठीक। तो पानी में आपके दो चैम्बर, पानी से बाहर निकले तो तीन चैम्बर, ठीक है। ज़रूर ज़रूर फॉलो कर, वहाँ पे आपका ग्रुप में शेयर कर, ठीक है। आईडी बनी थी, उसका कुछ यूज़ मेरी समझ में आया नहीं कभी, मैं आपको सही बताऊँ। इंस्टाग्राम पे या तो वीडियो बनाओ या फ़ोटो डालो, वो फ़ोटो वोटो यहाँ पे ज़्यादा होती नहीं थी तो मैं ज़्यादा डालता भी नहीं था इंस्टाग्राम, है ना। इसलिए मैंने टेलीग्राम चैनल से ही सबको जुड़ना अच्छा लगा था मुझे, और अब बहुत बढ़िया भी है वाकई, ठीक है। अब देखो यहाँ पे अगर बात करें दोस्तों आपसे, तो आपके लिए दो चैम्बर हो गए, तीन चैम्बर हो गए, ठीक है। इसके अलावा सबसे ज़्यादा अगर पूछा जाए, सबसे ज़्यादा जो आपके लिए चैम्बर होते हैं दोस्तों, ये आपके कॉकरोच में, ठीक है। सबसे ज़्यादा कहाँ होते हैं आपके? ये कॉकरोच में होते हैं, ठीक है। तो कॉकरोच में आपके यहाँ पे सबसे ज़्यादा होते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर बात करें आपसे, mammals means, oh yes, mammals का मतलब होता है स्तनधारी, यानी कोई भी जानवर, जैसे शेर हो गया, चमगादड़ हो गया, हाथी हो गया, जो बच्चे पैदा करते हैं यार, राइट। इसके अलावा वेल हो गया, वेल भी बच्चे पैदा करते हैं, तो ये सब, ठीक है। तो ये हो गया यहाँ पे अभी आपका चैम्बर के बारे में, ठीक है। आगे बढ़ते अच्छा, अगर वज़न की बात की जाए तो मैंने आपको यहाँ पे दोस्तों एक चार की संख्या में गुणांक बताया था, याद है? चार से क्या हो जाएगा? चार से आपको नंबर ऑफ़ चैम्बर मिल जाएँगे, ठीक है। चार से क्या हो जाएगा? चार से आपको चार लीटर मिल जाएगा रक्त। चार लीटर कितना होता है रक्त? हालाँकि अगर बात करें तो पाँच से साढ़े पाँच होता है वो एक्चुअल, ठीक। अच्छा एक चीज़ और बताएँ, फन फैक्ट बताएँ हम लोग, महिलाओं में रक्त कम होता है पुरुषों की तुलना में, महिलाओं में रक्त कम होता है पुरुषों की तुलना में, सोचा था कभी? ठीक है। तो यहाँ पे अगर बात करें आपसे तो ये हो गया आपके लिए चार लीटर, ठीक है। चार लीटर के बाद अगर बात करें आपसे तो इसी में आप दो ज़ीरो और लगा दो, चार सौ कर दो, चार सौ, तो चार सौ ग्राम हो जाएगा दोस्तों आपके लिए हृदय का वज़न, इसका हो जाएगा आपके लिए हृदय का वज़न, ठीक। यहाँ पे दोस्तों अब बात करें आपसे, अब आप इसको कर दो चार हज़ार, क्या कर दो, चार हज़ार, तो ये हो गया दोस्तों आपके डब्ल्यूबीसी की संख्या एक्चुअल दो हज़ार, ठीक। अब इसी चार में दोस्तों आप कर दो चार लाख, तो ये जो चार लाख होगी आपके लिए, ये हो जाएगी यहाँ पे आपके लिए चार लाख का मतलब हो गया आपके लिए प्लेटलेट्स, ये हो जाएगी आपके लिए प्लेटलेट्स की संख्या। और इसी को दोस्तों अगर आप कर दो चालीस लाख, क्या कर दो आप, चालीस लाख, तो ये हो जाएगी आपके लिए आरबीसी की संख्या। ठीक है, टाइम आराम से देख लीजिए, अगर कोई डाउट हो तो पूछिए जरूर, ठीक है।
अच्छा अच्छा। <laughs> ये तो ऑब्वियस है पुष्पांजलि, सही कह रहे हो, सही कह रहे हो, बात सही कह रहे हो। हाँ। हाँ इसीलिए वुमेन को कम हार्ट अटैक आते हैं। अच्छा वुमेन को हार्ट अटैक के बारे में बताएँ। चार हज़ार क्या है? ये प्लेटलेट है, इनको हिंदी में लिख दो। ये आपकी है श्वेत रक्त कोशिकाएँ, ये श्वेत रक्त कोशिकाएँ हैं, ये आपके लिए प्लेटलेट्स हैं और ये आपके लिए यहाँ पर आ, लाल रक्त कणिकाएँ। क्लियर हो गया? चलो, चार से ही सारी चीज़ें आपको याद हो रही, चार चैम्बर, चार लीटर, चार सौ ग्राम, चार हज़ार डब्ल्यूबीसी की संख्या, ठीक है? नहीं, एक एमएल में होती है वो, ना ना, एक एमएल, एक एमएल, ठीक है? इसके अलावा चार हज़ार, चार हज़ार के बाद चार लाख, चार लाख प्लेटलेट्स हो गई, चालीस लाख यहाँ पे आपकी आरबीसी हो गई। ठीक है, टाइम आराम से देख लीजिए, ठीक है, फिर आगे बढ़ते हैं। ये अभी आप लोगों ने यहाँ पे आरबीसी डब्ल्यूबीसी को बड़ी ही आसानी से यहाँ पे समझ लिया है, ठीक है, राइट। मैंने बताया ना, मैंने बताया ना, ये सब, ये सब आईडी वो है अप्रॉक्स। अच्छा, तभी तभी तुम लोग कम देखते हो यहाँ पे। तो यहाँ पे अगर दोस्तों ये ये अप्रॉक्स मैंने एग्जैक्ट देखो नंबर लिखे हुए, ये कितना है आपका, ये आपका लगभग लगभग एक लाख, लेकिन याद ज़रूर आ जाएगा कि हाँ इसके अप्रॉक्स है। ये कितना है आपका, ये लगभग लगभग तीस लाख है, तीस लाख के अराउंड अप्रॉक्स भी लिख दिया मैंने इसलिए, ठीक है। कहाँ पे, हाँ ये ना, ये आपका कितना हो जाएगा, ये तीन सौ ग्राम के अप्रॉक्स। उम्मीद करता हूँ यहाँ तक क्लियर हो गया। डन है, डन है। अभी कुछ सवाल भी करेंगे जो जल्दी से बता दो। डन है सबका, टाइम कम है, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते। अब यहाँ पे अगर बात करें आपसे, तो ये हम लोगों ने आज आपका हार्ट के डिजीज वगैरह के बारे में पढ़ा। हम लोग कल प्रेशर के बारे में पढ़ चुके थे। बस एक चीज नोट कर लो, स्फिग्नोमैनोमीटर क्या है आपके लिए, दो दो यहाँ पे देखो मेजरमेंट के लिए दो इंस्ट्रूमेंट, दो इंस्ट्रूमेंट होते हैं मेजरमेंट, ठीक है। एक होता है जिससे आपका रक्तचाप को नापा जाता है और दूसरा होता है जिससे आपका आरबीसी को नापा जाता है, रक्तचाप जिसको हम लोग ब्लड प्रेशर कहते हैं, ठीक है, वही फुसफुस करने वाला है। तो अगर मैं कहूँ आपसे आरबीसी के बारे में, तो इसको हम लोग यहाँ पे हिमेटोसाइटोमीटर कहते हैं। क्या कहते हैं यहाँ पे, हिमेटोसाइटोमीटर के नाम से जानते हैं। ब्लड प्रेशर, ब्लड प्रेशर जो है दोस्तों, ये आपका स्फिग्नोमैनोमीटर के द्वारा आपका यहाँ पे स्फिग्नोमैनोमीटर के द्वारा इसको हम लोग यहाँ पे आपका, ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलो ऐड करेंगे, ऐड करेंगे। तो यहाँ पे ग्रुप में, ग्रुप में उसको शेयर करना, ठीक है। तो यहाँ पे अगर बात करें आपसे, तो आपके लिए स्फिग्नोमैनोमीटर हो जाएगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा, हिमेटोसाइटोमीटर। इतना क्लियर हो गया होगा। हार्ट बीट कितनी होती है, हार्ट बीट 120 से 140 होती है बच्चों में, बड़ों में बहत्तर से छिहत्तर। यही आपकी दोस्तों पल्स को बताती है और इसी पल्स से यहाँ पे आजकल स्मार्ट वॉच जो है आपकी दोस्तों, ये इस पल्स को गिनती हैं और आपकी हार्ट बीट को बताती है।
राइट हो गया। कोलेस्ट्रॉल हो गया, हृदय चक्र। हाँ हृदय चक्र तो मैं बता ही चुका आपको, जो दो, जो पूरा लबडब लबडब साउंड आता है पूरा, इसमें कुल पॉइंट एट सेकंड लगते हैं, जिसमें हाई प्रेशर रहता है केवल पॉइंट थ्री सेकंड, जिसको सिस्टोल कहा जाता है, और पॉइंट फाइव सेकंड लो आपका यहाँ पे आपका जो है प्रेशर में रहता है, जिसको डायस्टोल कहा जाता है। आर्टरी शिरा धमनी हो चुकी थी, ठीक है। ब्लड ग्रुप, अब ब्लड ग्रुप में दोस्तों यहाँ पे सिर्फ आपको ये चार्ट दिखाना है, इस चार्ट से आपको पूरा समझ में आएगा। हमारे पास चार ब्लड ग्रुप हैं, लेकिन प्यारे साथियों अगर बात की जाए कार्ल लैंडस्टीनर के द्वारा, तो यहाँ पे कार्ल लैंडस्टीनर के द्वारा दोस्तों केवल तीन खोजे गए थे, ए, बी और ओ। ये ए बी ब्लड ग्रुप यहाँ पे आपका बाद में जोड़ा गया, क्योंकि किसी को आइडिया ही नहीं था कि ए बी भी हो सकता है, उन्हें पता या तो ए होगा या बी होगा, उन्होंने कभी नहीं सोचा था। अरे क्या बात है, सही कहा, सही कहा। हार्ट की वॉइस देखो लव होती है ना, लव, उसी से लव शब्द कॉन्सेप्ट। तो यहाँ पे अगर दोस्तों बात करें, आपसे एक चीज याद रखिएगा कि अगर ये ग्रुप ए होगा तो ये कभी भी बगल वाले पड़ोसी मोहल्ले वाले को बुलाना पसंद नहीं करेगा, तो उन्हीं के सैनिक रख लेगा। तो इसमें रख लिया अपने पास एंटी बी के सैनिक। इसी तरह ग्रुप बी में किसके सैनिक होंगे? ग्रुप ए वाले सैनिक, यानी एंटी ए वाले सैनिक होंगे। कोई एंटी ए को हम ए को नहीं आने देंगे। अब ए बी जो है दोस्तों ये है संत आदमी, ये क्या है? संत आदमी, ठीक है। कोई भी आओ हमारे पास, हमें कोई दिक्कत नहीं, कोई भी आओ हमारे पास। तो माने क्या हुआ? ये हुआ दोस्तों कोई भी आओ संत आदमी सर्वाग्राही। ये क्या हो गया आपके लिए दोस्तों? सर्वाग्राही। ये क्या हो गया? सर्वाग्राही। ये सबसे ब्लड लेगा, सब इसके पास आएँगे ब्लड देने के लिए, इसके पास आएँगे तो ब्लड चढ़ाएँगे, ठीक। और ये है दोस्तों यहाँ पे भिखारी आदमी, ये सबके घर घर जाके जाता है और सबसे भीख मांगता है। तो मतलब दोस्तों ये आपके यहाँ पे जो कहें तो ये आपका किसी को भी ब्लड दे सकता है, यानी कि सर्वादाता, ठीक है, जिसको हम लोग यहाँ पे इंग्लिश में यूनिवर्सल डोनर और यूनिवर्सल एक्सेप्टर के नाम से जानते हैं, ठीक है, यूनिवर्सल एक्सेप्टर के नाम से हम लोग जानते हैं, ठीक है। टेक योर टाइम, ये था आपका ब्लड ग्रुप। अरे यही होना चाहिए पुष्पांजलि, बहुत अच्छी चीज है, पता तभी पढ़ाई मजा आता है। तो ग्रुप ए हो गया, group B, group A B या ग्रुप ओ। टेक योर टेन सेकेंड्स, आराम से देखिए, फिर आगे बढ़ के आपको एक चीज और बताएँगे, फिर हम लोग यहाँ पे सवाल करेंगे, क्वेश्चंस करेंगे।
चलिए आगे बढ़े। तो यहाँ पे अगर बात करें आपसे तो आपके लिए जैसे मान लीजिए एंटीजन का मतलब क्या होता है? हाँ ये अच्छा सवाल, ठीक है, आप सुनिए। देखो हमारे पास दो चीजें होती है, एक होती है एंटीबॉडी और एक होती है एंटीजन। समझना, अब एंटीजन को समझना कैसे ये जान। एंटीजन जो है दोस्तों ये विदेशी व्यक्ति, विदेशी व्यक्ति, ठीक है, विदेशी व्यक्ति जैसे ही आपके शरीर में आएगा तो दोस्तों आपके ये जो सैनिक, ये सैनिक यहाँ पे उसका रास्ता रोक के दोस्तों उसको यहाँ पे खत्म करने का प्रयास करें, राइट। तो एंटीजन जो है दोस्तों ये आपके दूसरे बॉडी से या दूसरे आपके एनवायरनमेंट के बाहर की चीज है जो आपके शरीर में नहीं होती, इसीलिए वो हमेशा आरबीसी से अटैच होता है, ठीक। लेकिन उनसे फाइट कर अगर नुकसान पहुंचाएंगे तो फाइट करने कौन आ जाएगा, तो एंटीबॉडी आ जाएगी। अच्छा एक चीज और जरूर करो, यहाँ पे अगर मैं कहता हूं कभी भी आपसे दोस्तों एंटीबॉडी, समझिएगा, तो यहाँ पे जो लिम्फोसाइट है इसको नोट कीजिएगा, यहाँ पे जो आपके लिए लिम्फोसाइट है और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे आपके लिए न्यूट्रोफिल्स है, यहाँ पे न्यूट्रोफिल्स है, ठीक है। तो यहाँ पे आपके लिए दोस्तों जो लिम्फोसाइट है, <laughs> ये तो कह रहा अच्छा तो लगता ही है, अच्छा मतलब तुम्हें वाकई में सब लोग काफी लोग जानते हैं, सही कह रहे हो, है ना। तो ये तो खैर अच्छी चीज होती है। और एक चीज और, ये रिलेशन पता है ये हमेशा एक दिन का नहीं होता, ये हमेशा के लिए होता है। अब तुम अगर मान लो कि यहाँ पे जितने स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, अगर ये जुड़े रहते तो मान लो लाइफ में कभी भी आपको कोई प्रॉब्लम होती है ना, तो उसके लिए भी हम लोग हमेशा आते हैं, ये भी होता है। तो Safalta का मतलब है हमेशा आपका साथ देना, ठीक है। अभी तो चलो ठीक है, तो कोर्स कर रहे हो, कोर्स के बाद यहाँ पे फिर है ना, और तब भी रिक्वायरमेंट कुछ ना कुछ होती होती है, कुछ चीज समझ में नहीं आती है, वो भी guidance मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर बात करें आपसे लिम्फोसाइट का मतलब समझिएगा कि आपके लिए यहाँ पे जो एंटीबॉडी होते हैं दोस्तों, इनको प्रोड्यूस करते हैं। वही एंटीबॉडी जो यहाँ पे मार रहे थे वो सैनिक, तो सैनिकों को प्रोड्यूस करते हैं दोस्तों लिम्फोसाइट। और इसी तरह से आपके शरीर में जो एलर्जी होती है, नोट कर लो, आपके शरीर में जो एलर्जी होती है, इस एलर्जी को दोस्तों यहाँ पे आपका नियंत्रित करते हैं इओसिनोफिल, बेसोफिल और मोनोसाइट। तो यहाँ पे आपके सामने इओसिनोफिल्स हो गया, फिर यहाँ पे आपके लिए बेसोफिल हो गया। तो ये आपकी तीनों चीजें आपकी एलर्जी को नियंत्रित करती है, ठीक है। तो एंटीबॉडी को कौन बनाएगा आपका लिम्फोसाइट और न्यूट्रोफिल्स, वहीं आपके लिए एलर्जी को कौन बनाएगा आपका मोनोसाइट और इओसिनोफिल और बेसोफिल, ठीक है। तो ये थी बात है। चलो बताइए, सबसे पहला सवाल जो हम लोगों ने यहाँ पे लास्ट टाइम पे किया था, यूनिवर्सल रिसीवर यानी जो सर्वाग्राही होगा दोस्तों, सवाल को पहले पढ़िएगा, ये किससे रक्त ले सकता है ये पूछ रहा है। सवाल को पढ़िएगा, ये किससे रक्त ले सकता है, किससे रक्त ले सकता है ये पूछ रहा है।
ये नहीं पूछ रहा कौन है, सवाल को पढ़िएगा। ठीक है, पुष्पांजलि का सही हो गया, सुरेंद्र का सही हो गया। ठीक है, कौन सा ऑप्शन होगा क्विकली बताइएगा। हम्म ठीक है, प्रियंका, ठीक है, विनय। तो यहाँ पे अगर दोस्तों बात करें आपसे राइट ऑप्शन के बारे में तो नोट कीजिएगा, आपके लिए जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपके लिए ऑप्शन नंबर डी, यानी कि इन चारों से दोस्तों यहाँ पे आपका ये रक्त ले सकता है, ऑल फोर। ठीक है सुजीत, चलिए बाकी लोग भी यहाँ पे आंसर देते रहेंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न। पल्मोनरी आर्टरी आ गई, पल्मोनरी आर्टरी जो हृदय से रक्त लेके जा रही थी आपका लंग्स की तरफ, कौन सा होगा? पुष्पांजलि ने सबसे पहले यहाँ पे आंसर दिया, सबसे तेज सबसे जल्दी। ठीक है, प्रियंका का सही हो गया। हम्म कौन सा होगा? ये आपका टू, पहली बात तो टू देखो, टू लंग्स, टू लंग्स मिल गया। अब ये सोचो कि क्या वो प्योर लेके जाएगा या फिर अगर वहां पे आपका हवा मिलेगी उसको तो वो इम्प्योर ही लेके जाएगा। ये आपको यहाँ पे कॉन्सेप्ट सोचना होगा, तभी आपको यहाँ पे राइट आंसर मिलेगा, अन्यथा फिर कंफ्यूज हो जाओगे। हम्म कौन सा ऑप्शन होगा? तो प्यारे साथियों नोट कीजिएगा, यहाँ पे जो आपके लिए राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। ठीक है, चलिए अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन। कौन से आयन है, कौन सा आयन है जिसका सबसे ज्यादा उपयोग होगा यहाँ पे? मैग्नीशियम, सोडियम, कैल्शियम या पोटेशियम? सबसे ज्यादा किसका उपयोग होगा? फटाफट बताओ, कौन सा कैल्शियम होगा जिसका सबसे ज्यादा उपयोग होगा? राइट आंसर होगा कैल्शियम का, सबसे ज्यादा उपयोग कैल्शियम का होता है। ठीक है, सबसे ज्यादा उपयोग जो है आपका ये कैल्शियम का होगा। ठीक है, नहीं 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 अभी नहीं बताया, वो सबने दे दिया तब बताया। वेट तो किया ही था, ऐसा थोड़ा ना वेट नहीं करते, वेट करते हैं, लेकिन हाँ देखते हैं जब आ ही नहीं रहा, उनको याद ही नहीं आ रहा। याद है सोडियम बताया था, क्लोराइड बताया था, ठीक है, पोटेशियम होता है, कैल्शियम भी होता है यहाँ पे आप। तो ये चलिए आगे बढ़ते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़े। अगला सवाल क्या पूछ रहा है? हाँ, हार्ट जो है पंप नहीं हो रहा है, बीमारी का नाम बताइए। हार्ट जो है पंप नहीं हो रहा है, इसको स्ट्रोक यानी कि आपका हार्ट अटैक कहेंगे, हार्ट फेल्योर कहेंगे, मायोकार्डियल इंफार्क्शन कहेंगे या हाइपरटेंशन कहेंगे। Heart is not pumping, stroke कहा जाएगा इसको, हाइपरटेंशन कहेंगे, हार्ट फेल्योर यानी कि हार्ट अटैक कहेंगे, या फिर आपके लिए मायोकार्डियल इंफार्क्शन होगा। इंफार्क्शन का मतलब समझते मायोकार्डियल, नस दब गई, उसको मायोकार्डियल इंफार्क्शन कहते हैं।
तो प्यारे साथियों नोट कीजिएगा, यहाँ पे जो आपके लिए राइट आंसर होगा उसको हम लोग हार्ट फेल्योर कहते हैं। क्या कह रहा है? Heart is not pumping, heart failure हो गया, यानी कि आपके लिए यहाँ पे हार्ट अटैक हो गया, ठीक है। और वही हार्ट अटैक की एक स्टेज होती है स्ट्रोक, ठीक है। तो यानी कि नॉट पंपिंग है तो पूरा यहाँ पे प्रक्रिया बताई जाएगी, इसको हम लोग हार्ट अटैक कहेंगे। चलिए, ये तो अरे कहाँ से आता है? हाँ, पूछ रहा है इंजेक्शन कहाँ लगाया जाता है? इंजेक्शन मसल, वेन, आर्टरी या लिम्फ? इंजेक्शन कहाँ लगाया जाता है? मसल, आर्टरी, वेन या लिम्फ? हम्म, तो नोट कीजिएगा, यहाँ पे जो आपके लिए राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपके लिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी, यानी कि वेन, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा वेन में लगाते हैं, वेन को हम लोग यहाँ पे आपका शिरा के नाम से जानते हैं, ठीक है, शिरा, ठीक है। जहाँ मन करे वहाँ लगा दो, <laughs> सीधे सीधे घुस जाओ, है कि नहीं। चलो अगला सवाल, इंपल्स ऑफ हार्ट बीट कहाँ से ओरिजिनेट होती है? यहाँ पे वेगस और कार्डियक नर्व होगा, आपको इनमें से चुनना है, एसए नोड और एवी नोड, कौन सा चुनोगे? ओरिजिनेट कहाँ से होता है, ठीक है। तो इसके लिए आपको याद रखना है, हाँ इसके लिए आपको याद रखना है कि एस बाद में आता है लेकिन ओरिजिनेट यहीं से होता है, ए आपका यहाँ पे आपका पहले आता है तो यहाँ पे बाद में आपका मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपके लिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी एस ए। थोड़ा सा कठिन था आपके लिए। चलिए, यहाँ पे vein does not carry deoxygenated blood, ऐसी कौन सी वेन है जिसमें दोस्तों साफ रक्त होता है जो कि आपकी लंग्स से जुड़ी होती है? खटाक से आंसर आना चाहिए था यहाँ पे, खटाखट खटाखट आंसर आना चाहिए था। कौन सा होगा? हम्म, क्विकली बताइए कौन सा आंसर होगा यहाँ पे आपकी। ठीक है, ठीक ठीक है, क्विकली सभी लोग बताएँगे। तो प्यारे साथियों नोट कीजिएगा, यहाँ पे जो आपके लिए राइट आंसर हो जाएगा ऑफ कोर्स यहाँ पे आपके लिए सही जवाब क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे आपके लिए ऑप्शन नंबर डी, यानी कि पल्मोनरी। उसको हम लोग क्या कहते हैं यहाँ पे आपका पल्मोनरी वेन कहते हैं। आप बताओ कौन सा इंस्ट्रूमेंट है ब्लड प्रेशर को नापने के लिए? दर्द कर दो आंसर फटाक से, कौन सा होगा? प्रियंका विनय फटाफट बताना। ठीक है, सुरेंद्र का सबसे पहले यहाँ पे बाजी मारी आपकी बात। कितने लोग इसका राइट आंसर दे सकते हैं? क्विकली क्विकली, आशीष का आ चुका है, प्रियंका, विनय, पुष्पांजलि का रहेगा। चलो तो यहाँ पे अगर बात करें आपसे दोस्तों तो आपके लिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। ये क्या करता है? ये केवल आपके यहाँ पे शरीर की एक्टिविटी को स्टेथोस्कोप के द्वारा देखा जाता है, ठीक है, केवल सुना जाता है, साउंड सुना जाता है, ठीक है।
<laughs> और इसके अलावा अगर बात करें आपसे तो आपके लिए अनीमोमीटर हो जाएगा, ठीक है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, ठीक है, तो ये हो गया। चलो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे अगर बात करें कितना परसेंटेज होता है वाटर का, तो भैया ज़्यादा से ज़्यादा होता है। क्या होता है? ज़्यादा से ज़्यादा। अब इतना भी नहीं कि बहुत ज़्यादा, अब इतना भी नहीं कि बहुत ज़्यादा, तो कितना ज़्यादा? <laughs> नब्बे होगा, अस्सी होगा, अंठानवे होगा या होगा साठ? हाँ जी, कौन सा होगा? क्विकली बता दीजिए दोस्तों, आज का आखिरी आंसर है, ठीक है। राइट आंसर प्यारे साथी हो जाएगा आपके लिए नब्बे प्रतिशत, ठीक है। तो ये था दोस्तों यहाँ पे आज के लिए आपका पूरा सत्र। कुछ याद हुआ, कुछ समझ में आया? ठीक है, कुछ थोड़ा बहुत याद हुआ? ठीक है, थोड़ा सा आज अलग पढ़ा, राइट। ये जो है ना आपका यहाँ पे ये एडवांस लेवल की बायोलॉजी कही जाती है, ठीक है। कल तक जो मैंने आपको पढ़ाई थी लास्ट टाइम पे, तो वो आपकी यहाँ पे प्रीलिमिनरी बेसिक की होती है, ठीक है, जैसे एसएससी जीडी होता है, ठीक है। तो ये जो आज आपने पढ़ी है ये एडवांस लेवल की, मतलब आप इससे चाहो तो कोई भी, चाहो आप आईएएस का एग्जाम दे दो, वो भी वो भी आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक। चलिए फ़िलहाल जाने का है समय, राइट पुष्पांजलि, अब यहाँ पे मस्त रहिए, खुश रहिए, नमस्कार, thank you very much, good afternoon.